नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जीरे हींग वाली दाल। अब देखो, दाल तो तरह तरह की है हमारे पास और उसे बनाने का तरीका भी अलग-अलग होता है। आज हम ये मूंग दाल में से जीरे हींग वाली दाल बनाएंगे जो चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये आपको मतलब ऐसा होता है ना कि कभी कुछ खाने का मन नहीं कर रहा है पर सिंपल खाना खाना एकदम सिंपल, तो आप ये दाल बना सकते हैं। और वैसे भी हेल्दी भी है और टेस्टी भी है, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगी। तो देखो, एक कप मैंने ले ली है पीली मूंग की दाल। इसके अंदर हम पानी डाल देंगे और अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे 10 मिनट तक भिगोए, नहीं है तो आप तुरंत भी बना सकते हैं, पर हाँ, मैंने इसे ना 10 मिनट तक भिगोया है। अब जैसे ही 10 मिनट हो जाए तो गैस को ऑन करके कुकर रख दें। इसके अंदर ये भिगोई हुई दाल और साथ ही साथ 2 गिलास पानी डालना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पानी भी डाल दिया, दाल भी, और 2 हरी मिर्ची काट कर चुटकी भर नमक, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। बस कुकर का ढक्कन लगा लेंगे और इसे हम 3 से 4 विसल लेने की 3 से 4 सीटी आने तक पका लेंगे। फिर गैस को बंद कर लेंगे, प्रेशर निकल जाए। उसके बाद इसके अंदर मैंने डाल दिया पानी और पहले मैंने 2 गिलास डाला था, अब मैंने इसके अंदर 1 गिलास पानी डाला है और अच्छे से दाल को मिला लेना है। अब जीरे हींग का तड़का लगाएंगे, उसके लिए गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दी है। इसमें मैंने डाल दिया 1 बड़ा चम्मच तेल, जैसे गर्म हो जाए तो आधी चम्मच जीरा और इसके अंदर ना चौथाई चम्मच हींग डालनी है, एक सूखी लाल मिर्च डालनी है तोड़कर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसी के साथ ये पकी हुई दाल इसके अंदर डाल दें और साथ ही साथ नमक स्वाद के अनुसार। देखो, नमक हमने दाल को पकाते वक्त भी डाला था, इसलिए अपने स्वाद के अनुसार ही डालना नमक और मिर्च। अच्छे से इसे आपको मिला लेना है इस तरह से। और मिलाने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ सबसे पहले धनिया के पत्ते और इसे हम फिर से अच्छे से मिलाएंगे और इसे हमें लगभग 6 से 7 मिनट के लिए पकाना है। बीच-बीच में इस तरह से मिक्स करते रहना और इसे पकाते रहना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैं मिक्स करती जा रही हूँ और इसे पकाती जा रही हूँ। 6 से 7 मिनट तक पकाएं ताकि इसमें अच्छा उबाल भी आए। तो इस दाल को बनाने में टोटल मैंने 3 ग्लास पानी का इस्तेमाल किया है और 6 से 7 मिनट भी हो गए। तो ये बढ़िया सी हमारी दाल बनकर तैयार है। जीरे हींग वाली दाल है, सच बता रही हूँ। ये सूप के तौर पर जैसे हम सूप पीते हैं ना, तो बस आप इसे ऐसे भी पी सकते हैं। ये दाल बहुत ही टेस्टी लगती है, ना ही ज़्यादा मिर्च मसाले हैं, ना ही प्याज टमाटर, कुछ भी नहीं है। और ये चावल के साथ खाओ तो कुछ अलग ही मज़ा है। तो आप इसको घर पर ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत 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 ही टेस्टी है। और अगर आप कहो ना तो ये कंफर्ट फूड है, मतलब आपको किसी भी टाइम पे अच्छा लगे ऐसा है तो ट्राई करना। और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.